Welcome दोस्तों, आज हम आए हैं मामा जी का बर्थडे सेलिब्रेट करने और इसके लिए हम पूरी फैमिली एक जगह पर इकट्ठे हुए हैं और आज सुबह से लेकर शाम तक हम सब इकट्ठे टाइम स्पेंड करेंगे, गेम्स खेलेंगे, खाना खाएंगे और फुल फुल मस्ती करेंगे। और हम सब सुबह ही पहुंच गए हैं दस बजे।
अरे भाई साथ में ये भी तो बताओ कि हम ये वीडियो डालने में थोड़ा लेट हो गए हैं। अभी पिछले दिनों जब एकदम सर्दी बहुत तेज़ हुई थी तब का ये फंक्शन है और ये हमारे इस फंक्शन में कुछ शर्मीले लोग भी आए हैं जिनकी वीडियो बनाने पे वो ज़्यादा शर्मा रहे हैं।
हम्म। ये एक बहुत ही खूबसूरत जगह है और ये है गुड़गांवा में। और जब भी हमारा कोई छोटा सा get-together होता है या हम लोग फ्रेंड्स वगैरह मिलते हैं तो हम यहाँ आके सेलिब्रेट करते हैं, दिल्ली से दूर।
ये लो जी केक टेस्ट करो पहले, सबसे पहले तो।
<laughs> हाँ ये तो है।
ये लो जी गेम्स भी शुरू हो गई हैं अब तो।
हाँ ये जगह दिल्ली से थोड़ी दूर है और यहाँ पोल्यूशन नहीं है, इसलिए यहाँ आना हमें बहुत अच्छा लगता है। और बच्चे वगैरह सब अपना क्रिकेट खेलने लग गए हैं।
अरे आज मौसम भी बहुत अच्छा है, मतलब सब इसलिए बाहर बैठ के इंजॉय कर रहे हैं।
हम्म। और ये चाय मिल गई है सबको, सब चाय पी रहे हैं,
साथ में नमकीन भी।
नमकीन भी है। अरे वाह, सही है सही है।
ये देखो जी यहाँ पे हमारी फूड फैक्ट्री तैयार है और यहाँ पे फूड बनना शुरू हो गया।
और <laughs> हाँ जी, आज यहाँ पर स्पेशल जो है वेज सब घर से बना के लाए हैं, पर जो नॉन वेज है वो यहीं बनेगा, जिसके लिए अदरक लहसुन, ये देखो जी, ये हमारे कनाडा से आए हुए मामा जी खुद अदरक लहसुन को कद्दूकस कर रहे हैं और सबको इन्होंने काम पे लगा लिया है। इस तरह से भी करने में ना अपना एक अलग ही मज़ा है। आज रियली में बहुत ही बढ़िया दिन है और सारे मिलके ये सब कर रहे हैं तो मज़ा भी बहुत आ रहा है।
लो जी नॉन वेज के लिए हमने अब गैस के ऊपर रख दिया है अपना पतीला और सब सामान रेडी है, प्याज शुरू हो गया
पता तो लगे कार्य कितना कार्य कितना प्रगति पे चल रहा है, पता तो लगे।
पर यहाँ थोड़ी सी दिक्कत आ रही है।
भुनने के लिए। क्या?
अब जो बना रहे हैं वो मामा जी के फ्रेंड हैं, पर वो कह रहे हैं कि नीचे से गैस में ना बड़ी स्लो फ्लेम आ रही है, तो अब सब सोच रहे हैं क्या करें क्या करें, अब इसका कुछ उपाय निकालते हैं।
और फिर सबने मिलके एक डिसीज़न लिया कि इसको गैस से उतार लिया जाए
<laughs> हाँ।
और फिर इसके नीचे लकड़ों वाली आग जलाई जाए।
हाँ, बस उसका अरेंजमेंट चल रहा है।
मतलब एक अपना चूल्हा बनाते हैं हम एक टेम्परेरी, और फिर उससे हम अपने नॉनवेज को पकाएंगे।
हम्म।
अभी मीटिंग चल रही है कि वो कैसे बनेगा।
<laughs> ये तो है, पहले सोचना पड़ेगा।
जैसे ही डिसीज़न हो जाएगा हम चूल्हा बनाना शुरू कर देंगे।
हम्म। और बच्चे फुल फुल मस्ती कर रहे हैं, एंजॉय कर रहे हैं, क्रिकेट खेल रहे हैं।
बाकी सब लोग अपना एंजॉय करें, किसी को पता ही नहीं इतनी ज़बरदस्त टेंशन चल रही है कि चूल्हा बनाया कैसे जाए।
अरे यहाँ तो बैडमिंटन चल रहा है, यहाँ तो बैडमिंटन चल रहा है। अभी थोड़ी देर पहले क्रिकेट चल रहा था।
हम्म। वाह।
सही है, गेमें तो बदलती रहती हैं।
हम्म। पर रियली में अपनी पूरी फैमिली के साथ मिल के इस तरीके से टाइम स्पेंड करना बहुत अच्छा लगता है।
हम्म, ये बच्चों से सजेशन लिया जा रहा है कि किसी ने पहले कभी चूल्हा बनाया हो तो बताएँ कि कैसे बनेगा।
हम्म।
तो किसी ने नहीं बताया कि कैसे बनेगा। तो अब सब बड़े लोग सोच रहे हैं कि इसको हम इस तरीके से बनाते हैं और फिर अब हम शुरू करते हैं इसके लिए काम।
अभी तो गप्पे ही चल रही हैं।
गप्पे नहीं चल रही, डिस्कशन चल रहा है और स्टार्ट होने वाला है चूल्हे का काम अब।
अच्छा जी, चलो देखते हैं।
हाँ जी बिल्कुल।
अभी तो मुझे लग रहा है सब रिलैक्स हो रखे हैं और अभी कैंपा कैंपा है, चाय है, कुछ समझ नहीं आ रहा। मुझे लगता है ये हार्ड ड्रिंक है।
और ये देखो डिसीजन हो चुका और उसके बाद चूल्हा बनना तैयार हुआ है।
क्या बात है। शहरों में ये सब कुछ कर पाना बहुत मुश्किल होता है, पर बाहर खुली जगह में, गाँव में ये सब चीज़ें बहुत इजीली हो जाती हैं।
हम्म, ये देखिए।
मेहनत जोरों पे हो रही है।
हम्म, अब बस चूल्हे में आग लग जाए किसी तरीके से।
है, धुआँ तो निकल रहा है।
हम्म, जैसे जहाँ आग होती है वहीं धुआँ होता है।
<laughs> क्या शेर मार रहे हो।
हम्म, ये देखो जी, लग गई।
दही डल गया।
हम्म, चल गई भी आग लग गई। हम्म।
अब तो बन ही जाएगा फटाफट फटाफट।
हम्म, अब बढ़िया। के चक्कर में पता लगा दही ज्यादा हो गया। लो जी, प्रोग्राम तैयार हो गया और नॉनवेज अब डलना शुरू हो गया और जो हमारा पतीला है वो काफ़ी अच्छा गर्म हो गया। हमारा चूल्हा सही सक्सेस तरीके से काम कर रहा है।
हम्म, सही बात है।
हम्म।
अरे वाह।
और ये नॉनवेज के साथ साथ वो देखो, वो कह रहे हैं सब डाल दो जो है तुम्हारे पास, सब डाल दो। कोई प्याज डाल रहा है, कोई नॉनवेज डाल रहा है, कोई टमाटर डाल रहा है, जिसके हाथ जो लग रहा है वो सब पतीले में डाली जा रहा है।
चलो ये भी बढ़िया तरीका है।
चलो जी। हम्म, अब इन सबको हिला दो एक बारी।
अब इनकी ड्यूटी लगी हुई है कि अब इन्होंने इसको पकाना है और इसका ध्यान रखना है, क्यों नॉनवेज खाना है तो उसके लिए मेहनत तो करनी ही पड़ेगी। वेज वाले रिलैक्स हैं क्योंकि उनका घर से बन के आया है।
हम्म।
ये बढ़िया है।
ये देखो, ये यहाँ पर इनका बैडमिंटन की जो चिड़ी होती है वो पेड़ पे फंस गई है और सारे अब मशक्क़त कर रहे हैं कि इसको किसी तरीके से नीचे उतारा जाए।
हम्म, ये आम का पेड़ है।
हम्म, देखते हैं कि वो नीचे आती है कि नहीं।
लो जी, यहाँ तो फोटो सेशन हो रहा है। सब कजन्स मिलके आपस में फोटो वगैरह खींच रहे हैं।
हम्म।
नॉन वेज अभी बना नहीं है, पर वेज वालों का खाना तो शुरू से ही रेडी था, अब उनका शुरू हो गया है। और ये है कढ़ाई पनीर, छोले, भल्ले, वाह जी वाह। हम्म, मुँह में तो पानी आ गया देख के। और सब सर्व कर रहे हैं।
तो साथ साथ गेम्स भी चल रही हैं और खाना भी चल रहा है साथ में।
ये भल्ला, वाह भाई वाह।
हम्म। वैसे तो नॉनवेज वाले भी शुरू हो गए हैं बीच में ही। वो कह रहे हैं जब तक वो नहीं बन रहा हम इसी को निपटा लेते हैं।
हम्म, भूख तो लग ही रही है ना, टाइम हो गया।
हम्म।
अरे वाह, ये शुरू हो गए हैं फिश के पकौड़े, साथ में कैंपा, फिश के पकौड़े गरम गरम बन रहे हैं और गरम गरम सब खा रहे हैं।
हम्म वाह। बहुत बढ़िया।
मज़ा आ रहा है।
अरे मज़ा नहीं आ रहा, खा के मज़ा सही आ गया है।
हम्म, तुम्हारा तकिया कलाम है ना ये, मज़ा सही आ गया है।
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल, बहुत बढ़िया पकौड़े बने हैं, गर्मा गर्म।
हम्म, ये जो पकौड़े बना रही है ये हमारी कज़न सिस्टर है और ये खाना भी बहुत अच्छा बनाती है। और आज इसने फ़िश के पकौड़े बनाने का जिम्मा अपने सर पे लिया हुआ है और बहुत अच्छे से इसको हैंडल किया हुआ है इसने, सबको खिला रही है।
तभी देखो ना सब आसपास मंडरा रहे हैं कि भैया यहाँ गर्मा गर्म मिल रहा है, फटाफट <laughs> शुरू हो जाओ।
हाँ भाई वाह। इंजॉय करने का ना सबका अपना अपना तरीका है। ये देखो यहाँ पर ये सब बैठ के यहाँ पर ताश खेल रहे हैं, इनको ताश खेलने में मज़ा आ रहा है।
अरे इन सबको भूख लग रही है, अभी वो नॉनवेज बना नहीं है, किसी तरीके से टाइम पास कर रहे हैं कि फटाफट आए और हम खाएं। तो कोई क्रिकेट खेल के टाइम पास कर रहा है, कोई ताश खेल के टाइम पास कर रहा है, लेकिन नॉनवेज है कि बनता ही चला जा रहा है, बनता ही चला जा रहा है।
हम्म, ये तो है।
प्लेट में
बनने में नहीं आ रहा है, बनने में नहीं आ रहा है।
हाँ, और प्लेट में कब आएगा ये सब इंतज़ार कर रहे हैं।
हम्म, ये तो है।
तो जब मैं वीडियो बनाती हूँ किसी से बॉल नहीं हिट होती।
चलो जी, अब तो लेडीज़ ने भी क्रिकेट में अपने हाथ आजमाने शुरू कर दिए हैं। अरे हाँ चलो जी वालिया जी, आप खेलो अब।
अरे मेरी बारी भी आ गई है। हम्म।
आज तो सबने बहुत मस्ती में दिन बिताया है और लगे हुए हैं अभी तो खैर पूरा दिन पड़ा हुआ है।
हम्म। अब खाना भी खा लिया है, अब हम करेंगे मामा जी का बर्थडे सेलिब्रेट।
मज़ा आ रहा है। हम्म अब हो गया सब शुरू। अब मामा जी काटेंगे केक काटेंगे और सब मिलके उनको हैप्पी बर्थडे विश करेंगे।
हम्म केक कटिंग शुरू। बिल्कुल।
Happy birthday to you
Happy birthday to you.
day to you. वाह, रात को कितना सुंदर लग रहा है यहाँ पे और कितनी अच्छी लाइटिंग की हुई है और बहुत अच्छा लग रहा है।
हम्म।
ये
और सब अब केक एक दूसरे को खिला रहे हैं, एक दूसरे को नहीं, सब मिलके मामा जी को केक खिला रहे हैं।
हम्म, हम्म। बाहर निकल के ऐसे खुले खुले में बर्थडे सेलिब्रेट करने का मज़ा ही कुछ और है। घरों में ये आनंद नहीं आता।
जगह भी छोटी पड़ जाती है तो यहाँ पे सब ओपन और खुला खुला होता है तो ज़्यादा मज़ा आता है।
हम्म। बढ़िया है। हम्म। आज का दिन तो मेमोरी है, बहुत स्वीट मेमोरी है, बहुत मज़ा आया और आप भी इसको देखिए और इन्जॉय कीजिए।
अब डांस पार्टी शुरू हो गई है मामा जी के बर्थडे की और सबने स्टार्ट कर दिया डांस करना।
हम्म। चलो जी, मज़ा आ गया। बल्ले बल्ले हो गई, बल्ले बल्ले हो गई, खाया पिया, गेम्स खेले, मस्ती की, इंजॉय किया। अब केक कट गया है और अब सब रेडी हो रहे हैं कि अब घर भी जाना है। और पर ये बात है कि इस जगह की बात ही कुछ और है।
हमें टाइम का बिल्कुल भी पता ही नहीं लगा, पूरे दिन कैसे निकल गया पता ही नहीं लगा कुछ।
ये तो है, फैमिली के साथ जो टाइम स्पेंड होता है उसको क्वालिटी टाइम हम इसीलिए बोलते हैं कि इस टाइम को हम हमेशा याद रखते हैं और हमारी मेमोरी में हो जाता है। बहुत बढ़िया, आज का दिन तो बहुत बढ़िया रहा और मामा जी भी बहुत खुश हैं।
और आप सबको भी खूब मज़ा आया होगा ये देख के और आपने भी हमारे साथ खूब इंजॉय किया होगा। ये देखो सेकंड राउंड का डांस स्टार्ट हो गया।
आप सब इंजॉय कर रहे हैं, डांस कर रहे हैं, मस्ती कर रहे हैं।
अब सब डांस के साथ साथ जाने के लिए तैयार खड़े हैं कि फटाफट।
पर नहीं, अभी रात को सर्दियों में अगर बॉन फायर नहीं किया तो क्या किया। अरे वाह, मेरे तो इच्छा पूरी हो गई, मज़ा आ गया। इसमें आग के आसपास बैठने पे ना जो आनंद मिलता है ना, बल्ले बल्ले।
नहीं, बोन फायर में का तो अपना ही खैर मज़ा है, बहुत बढ़िया।
हम्म अब सबने मिलके इसको भी इंजॉय कर लिया है। और
बस अब सब चलने की तैयारी, क्योंकि रात काफ़ी हो गई है और अभी घर भी जाना है, तो अब हम चलते हैं। और
हाँ ये तो है, ये दिल्ली से थोड़ा पास ही है इसलिए इतनी टेंशन नहीं है, एक घंटे में अपना घर पहुंच जाएंगे। बस अब okay, bye bye.
bye Bye.